राजा है भीष्मचंद, ठीक है, 1555 से 1560 तक इसने शासन किया, ठीक है। तैंतालीसवां राजा है। वैसे तो मैं राजाओं का क्रम बता नहीं रहा हूँ, लेकिन कुछ जो महत्वपूर्ण राजा हैं वहाँ पर मैं बता दूँ आपको। तैंतालीसवां राजा है चंद वंश की वंशावली में भीष्मचंद। आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं तैंतालीसवां राजा। मुझे नहीं लगता कि इस प्रकार के प्रश्न आयोग पूछ सकता है। वो टिहरी रियासत से पूछा गया था एक बार कि पचपनवें राजा कौन है, तो वहाँ पर केवल छः राजा हैं गिने चुने, कहाँ, टिहरी रियासत में। तो वहाँ पर तो महत्वपूर्ण भी है। अब इतने राजा कौन याद करेगा यार, बासठ राजा हैं यहाँ पर, ठीक है। अब बासठ यहाँ हो गए, परमार में भी हैं, तो इतने राजाओं के क्रम नहीं होते हैं यार, ठीक है। और क्रम याद होते भी नहीं और ऐसे प्रश्न बनने भी नहीं चाहिए। जो महत्वपूर्ण है चलो वहाँ पर तो बन सकते हैं। वो राजा बहुत फेमस था यार, वो प्रश्न ठीक था मेरे हिसाब से, और लेकिन यहाँ पर नहीं बन सकता मेरे हिसाब से। लेकिन आप फिर भी दो चार जो महत्वपूर्ण है बहुत ज़्यादा, उनके बारे में मैं आपको यहाँ पर बता दूंगा। तो भीष्मचंद 1555 से 1560 तक शासन करेगा। एक बूढ़ा शासक है, ठीक है, कुछ युद्ध नहीं लड़ेगा, एकदम बूढ़ा शासक है, पुत्र भी नहीं है इसका कोई। तो ये क्या करेगा, कल्याण सिंह को गोद ले लेगा, जिसे बचपन में बालो नाम से पुकारा जाता था। तो बाद में बालो कल्याण चंद के नाम से प्रसिद्ध होगा और इसके बाद अगला शासक बालो कल्याण चंद ही बनेगा, जो कि भीष्मचंद का गोद लिया हुआ पुत्र है। तो वैसे ही बालो कल्याण चंद किसका पुत्र था, ताराचंद। एक राजा थे चंदवंश में ताराचंद। कुछ भी इनके बारे में प्राप्त नहीं है, बस वंशावली में इनका टाइम पीरियड दिया गया है, नाम दिया गया है और इन्होंने क्या काम किया कुछ भी हमें ज्ञात नहीं है, कुछ भी नहीं लिखा गया इनके बारे में। बस इतना है ताराचंद नाम का कोई शासक हुआ करता था और उसका पुत्र था कल्याण सिंह, ठीक है। तो उसको भीष्मचंद ने गोद लिया था। अब भीष्मचंद तो युद्ध करता नहीं है, तो इसने सोचा यार क्यों ना मैं राजधानी को एक ऐसी जगह पे लेके जाऊं जहां पर हमारे लिए सुरक्षित हो, आने वाले समय में हमें आक्रमण से मतलब आक्रमणों का सामना ना करना पड़े। तो चंपावत देखिए कहाँ एक कोने में स्थित है, ठीक है, चंपावत एक कोने में स्थित है और यहाँ पर डोटी राज्य से हमेशा खतरा बना रहता था चंपावत राज्य को। तो इसलिए भीष्मचंद ने सोचा क्यों ना मैं राजधानी को कहाँ ले जाऊँ, किसी सेंटर स्थान में लेके जाऊँ, और अल्मोड़ा को वो राजधानी के लिए चुनता है। तो कहाँ राजधानी बनाने का प्लान बनाता है भीष्मचंद, अल्मोड़ा में। लेकिन उसका सपना ये पूरा नहीं हो पाता है। वो सपना उसका पूरा करेगा उसका गोद लिया हुआ पुत्र कौन, बालो कल्याण चंद, वो बाद में सपना पूरा करेगा। तो चंपावत से राजधानी कहाँ ले जाने का प्लान बनाएगा, अल्मोड़ा ले जाने का प्लान बनाएगा। और यहाँ पर क्या करेगा, खगमरा कोट के किले का जीर्णोद्धार करवाएगा अल्मोड़ा में, ठीक है। और यहाँ पर एक नया नगर रखेगा, बनाएगा आलम नगर, ठीक है। तो आलम नगर बनाएगा और इस आलम नगर को ही बाद में अल्मोड़ा नाम से जाना जाएगा। तो ध्यान रखेंगे अल्मोड़ा को आलम नगर के नाम से भी जाना जाता था, राजापुर भी कहा जाता था अल्मोड़ा को, तो आलमनगर की नींव रख देगा और अब यहाँ राजधानी स्थापित करने की इसकी प्रक्रिया चल रही है अभी, मतलब अभी स्थापित हुई नहीं है, इसने अभी नगर की नींव रखी है केवल। लेकिन जब ये नगर की नींव रख देगा, इसके बाद कुछ लोगों को इससे जलन होने लग जाएगी। किसको, किससे? इससे, भीष्मचंद से, कि कैसे ही राजधानी ले जा रहा है उधर उधर, ठीक है। तो कैसे ही राजधानी बदल रहा है, तो कुछ लोगों को इससे जलन होने लग जाएगी। और इन्हीं जलन करने वालों में शामिल में एक व्यक्ति था गजू वाठिंगा, ठीक है, गजू वाठिंगा लिखवाऊंगा मैं अभी, पहले एक बार समझ लीजिए, गजू वाठिंगा या गजुआ, ये इससे जलता था बहुत ज़्यादा भीष्मचंद से। तो इसने प्लान बनाया कि जहाँ तू राजधानी बना रहा है ना, वहीं तेरे को मारूंगा, ठीक है। तो ये राजधानी कहाँ बना रहा था? अल्मोड़ा में, ठीक है। अब ये अल्मोड़ा में जा रखा था कौन? भीष्मचंद। और खगमरा कोट में जहाँ पर इसने जीर्णोद्धार करवाया था किले का, उसी किले में रात को सो रहा था और उसी किले में जाकर गजू वाठिंगा ने भीष्मचंद की हत्या कर दी, ठीक है। तो गजू वाठिंगा ने किसकी हत्या कर दी? भीष्मचंद की हत्या कर दी। तो सभी लिख लेते हैं थोड़ा, मैंने कुछ लड़कों ने मुझे कहा था कि सर लिख भी लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा हमें थोड़ा आसानी होगी नोट्स बनाने में, तो मैंने लिख भी रहा हूँ अब। तो भीष्मचंद ने खगमरा कोट के किले का जीर्णोद्धार करवाया, मरम्मत करवाई और यहाँ पर एक नगर आलम नगर की नींव रखी जो बाद में अल्मोड़ा नाम से जाना गया। भीष्मचंद ने अल्मोड़ा की नगर की नींव तो रख दी, लेकिन वह राजधानी यहाँ पर स्थापित न कर सका, क्योंकि एक खस सरदार श्री गजू वाठिंगा ने खगमरा कोट किले पर हमला कर भीष्मचंद की हत्या कर दी। तो ध्यान रखेंगे, भीष्मचंद की हत्या किसने करी? गजू वाठिंगा ने करी। आलमनगर की नींव किसने रखी? भीष्मचंद ने रखी। अब देखते हैं गजुआ या गजू वाठिंगा, तो इसने हत्या कर दी है किसकी? खगमरा कोट में भीष्मचंद की हत्या कर दी है। और अपने पिता की हत्या के समय कल्याण चंद कहाँ गया हुआ था? डोटी राज्य में विद्रोह हो रखा था, तो वहां पर विद्रोह को दबाने के लिए जा रखा था जिस समय खगमरा कोट में भीष्मचंद की हत्या हुई थी। और पिता की हत्या की खबर मिलते ही उसने डोटी राज्य से समझौता कर लिया कि भैया अभी समझौता कर लेते हैं, युद्ध युद्ध बाद में लड़ लेंगे। और वहां से वापस आया और अपने पिता की मौत का बदला लेगा और गजुआ को मार देगा। तो गजुआ की हत्या किसने करी? अब बालो कल्याण चंद ने। तो इस प्रकार गजू वाठिंगा को मारकर अपने पिता की मौत का बदला ले लेगा कौन? बालो कल्याण चंद। इसके बाद जो अगला शासक हम पढ़ने वाले हैं वो है बालो कल्याण चंद, आज ही पढ़ेंगे। तो इसके बाद बालो कल्याण चंद राजधानी कहाँ लेके जाएगा? अल्मोड़ा लेके जाएगा। इस प्रकार चंपावत से शासन चलाने वाला अंतिम चंद शासक कौन है? भीष्मचंद है। इस पॉइंट को समझना आप अच्छे से। अभी तक शासन कहाँ से चल रहा है? चंपावत से चल रहा है, ठीक है, चंपावत से शासन चल रहा है। अभी हम भीष्मचंद के बारे में पढ़ रहे हैं, वो राजधानी कहाँ ले जाना चाह रहे हैं? अल्मोड़ा ले जाना चाह रहे हैं। तो इस प्रकार अगला राजा कौन आएगा? बालो कल्याण चंद। वो राजधानी को अल्मोड़ा लेके जाएगा। तो यहाँ से शासन चलना समाप्त हो जाएगा। अब शासन कहाँ से चलेगा? अल्मोड़ा से चलेगा। तो इस प्रकार चंपावत से शासन चलाने वाला अंतिम राजा होगा भीष्मचंद, और अल्मोड़ा से शासन चलाने वाला पहला शासक कौन होगा? बालो कल्याण चंद। तो प्रश्न बन सकता है, यदि आयोग इस प्रकार से ध्यान दे तो अच्छा प्रश्न बन सकता है यहाँ पर कि चंपावत से शासन चलाने वाला अंतिम शासक कौन था, ठीक है।
अब चलते हैं अगले राजा बालो कल्याण चंद के बारे में। इनके बारे में मैंने लगभग लगभग आपको सभी कुछ बता दिया है। 1560 से 1568 इनका टाइम पीरियड है, बस इतना जान लीजिए। और ये परमार वंश के कौन से राजा हैं, सॉरी चंद वंश के कौन से राजा हैं, चवालीसवें राजा हैं, ठीक है। तैंतालीसवें राजा कौन थे, भीष्म चंद थे। चवालीसवें राजा कौन है, कल्याण चंद। राजधानी बदली है इसलिए मैं थोड़ा सा क्रम बता दिया मैंने, चवालीसवें राजा है। कल्याण चंद राजा ताराचंद के पुत्र थे। ताराचंद का टाइम पीरियड 1517 से 1533 है, लेकिन उन्होंने 17-18 साल में क्या किया कुछ भी कहीं भी किसी इतिहासकार ने नहीं लिखा है। तो राजा ताराचंद के पुत्र थे और ताराचंद के विषय में कुछ भी बातें प्राप्त नहीं है। ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है। अब ये मत पूछना मेरे को मैसेज करके कि सर ताराचंद कौन था, ये था, कुछ नहीं था, बस ख़त्म कहानी थी, ठीक है। भीष्मचंद का कोई पुत्र नहीं था, इसलिए उसने कल्याण चंद को गोद लिया था और कल्याण चंद को प्यार से बालो नाम से पुकारा जाता था, इसलिए बाद में बालो कल्याण चंद के नाम से प्रसिद्ध हुए। ये मैंने सब बता दिया है। पंद्रह में अल्मोड़ा को राजधानी बनाया किसने, बालो कल्याण चंद ने। बालो को पता था कि उसका पिता का क्या सपना है कि राजधानी को कहाँ ले जाया जाए, किसी मध्य स्थान पर लेके जाएँ ताकि हम बाहरी जो आक्रमण है उनसे आसानी से बच सकें। तो बालो को पता था कि उसके बाप का सपना था कि राजधानी अल्मोड़ा लेके जाएँ, इसलिए उसने क्या करेगा, पंद्रह में खगमरा कोट पर्वत पर एक नगर बसाएगा और उसे राजधानी घोषित करेगा और यही नगर अल्मोड़ा नगर कहलाएगा। तो राजधानी किसने बदली, कब बदली, पंद्रह में, ठीक है। तो थोड़ा सा अल्मोड़ा, हम अब राजधानी आ गई है तो अल्मोड़ा के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। अल्मोड़ा के कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट कि ऐसा माना जाता है कि अल्मोड़ा सॉरी चलमोड़ा नामक वनस्पति के प्रचुर मात्रा में पाए जाने के कारण इसका नाम अल्मोड़ा पड़ा। ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ ये फैक्ट, क्योंकि एक बार प्रश्न आया था कि मसूरी का नामकरण किस आधार पर हुआ है और ऑप्शन थे नदी, ताल, झरना और वनस्पति, इस प्रकार से ऑप्शन थे, ठीक है। तो उसका उत्तर था वनस्पति, क्योंकि वहाँ पर मसूर दाल अधिक होती थी, तो मसूर दाल के अधिक होने के कारण ही मसूरी नाम पड़ा, ऐसा एक बार प्रश्न पूछा जा चुका है। तो हो सकता है यहाँ पर भी प्रश्न बन जाए कि अल्मोड़ा नामकरण किस आधार पर हुआ है, किसी नदी के नाम पर हुआ है, किसी पर्वत के नाम पर हुआ है, ठीक है, किसी ताल के नाम पर हुआ है या वनस्पति के नाम पर हुआ है। तो यहाँ पर आपका उत्तर फिर क्या हो जाएगा, वनस्पति हो जाएगा। तो चलमोड़ा नामक एक वनस्पति थी जो पाई जाती थी बहुत ज़्यादा अल्मोड़ा में, बहुत पहले की बात है, तो इस आधार पर नाम हुआ है। अब ऐसा नहीं है कि केवल वनस्पति के नाम पर ही हुआ है, अलग-अलग इतिहासकारों ने अलग-अलग तर्क दिए हैं अपने, ठीक है, अलग-अलग तर्क दिए हैं, लेकिन उनमें से एक तर्क ऐसा भी है कि चलमोड़ा वनस्पति से अल्मोड़ा नाम निकल के आया है। कई ताम्रपत्रों में अल्मोड़ा को राजापुर भी कहा गया है। तो अल्मोड़ा को किस नाम से जाना जाता था, राजापुर नाम से भी जाना जाता था, आलमनगर भी कहा जाता था अल्मोड़ा को, ठीक है। तो ये सभी चीज़ आप नोट करते हुए चलें।
महाराजा सुदर्शन शाह द्वारा नगर के प्रमुख स्थलों के लिए संवत, ध्यान रखेंगे ईस्वी नहीं कह रहा हूँ मैं, संवत कह रहा हूँ, 1870 में अल्मोड़ा का मानचित्र निर्मित करवाया गया था। तो इसको आप अपने हिसाब से चेंज कर लीजिएगा, मैं बार बार नहीं बताऊंगा, मैंने कई बार बता दिया है, ठीक है। तो संवत 1870 में अल्मोड़ा का मानचित्र निर्मित करवाया गया था। तो ध्यान रखेंगे महाराजा सुदर्शन शाह द्वारा अल्मोड़ा का मानचित्र कब निर्मित करवाया गया? संवत 1870 में। ईस्वी में बदलना है, बदल लीजिए अपने हिसाब से, सत्तावन साल। मसूर दाल अधिक होने के कारण मसूरी नाम पड़ा, ये मैंने आप चर्चा करी थी इसमें। इसके बाद है एटकिंसन के अनुसार भीष्मचंद ने अल्मोड़ा नगर को 1530 में बसाया था। अब अलग-अलग इतिहासकार की अलग-अलग बातें हैं यार, ठीक है। एटकिंसन कहते हैं कि 1530 में बसाया था भीष्मचंद ने अल्मोड़ा, जबकि उसका टाइम पीरियड हमने कुछ और ही पढ़ा अभी, ठीक है। लेकिन एटकिंसन ने कहा है कि भीष्मचंद ने अल्मोड़ा को कब बसाया? 1530 में बसाया है। और पंद्रह में बालो कल्याण चंद ने इसे राजधानी बनाया। तो ध्यान रखेंगे राजधानी बालो कल्याण चंद लेके गया था, लेकिन राजधानी बदलने का प्लान किसका था? भीष्मचंद का था। और उसी सपने को पूरा करेगा कौन? बालो कल्याण चंद ने पूरा कर दिया है, पढ़ लिया हमने अभी, ठीक है। तो अब देखते हैं, थोड़ा सा मैप देख लेते हैं। इसके अतिरिक्त बालो कल्याण चंद ने क्या खास काम किया? बालो कल्याण चंद ने गंगोली हाट को कहाँ मिलाया? चंद राज्य में मिलाया। तो जो गंगोली क्षेत्र था उसको चंद राज्य में मिलाया। तो सरयू तथा रामगंगा नदियों के बीच स्थित होने के कारण इस क्षेत्र को क्या कहा जाता था उस समय? गंगावली कहा जाता था। और यहाँ का एक प्रमुख व्यापारिक जो केंद्र था वो हुआ करता था गंगोली हाट। समस्त जो व्यापार डिपेंड था वो कहाँ डिपेंड था? गंगोली हाट पर डिपेंड था। तेरहवीं शताब्दी तक जो ये गंगोली जो क्षेत्र है यहाँ पर कत्यूरियों का शासन हुआ करता था, लेकिन तेरहवीं शताब्दी के बाद यहाँ पर एक नया वंश उभर कर आया जिसे मनकोटी वंश के नाम से जाना गया। तो ये मनकोटी जो वंश था इसकी राजधानी कहाँ थी? गंगोली हाट के मनकोट में थी, ठीक है। और ये स्वतंत्र राजा थे वैसे तो, ठीक है, लेकिन छोटा मोटा टैक्स फिर भी देते थे। किसको? नेपाल के डोटी राज्य को छोटा मोटा टैक्स ये देते थे। तो नेपाल के राजाओं को टैक्स देते थे, स्वतंत्र शासक थे और वंश क्या है? मनकोटी वंश। और इस वंश की जो स्थापना करी थी वो करी थी कर्मचंद ने, ठीक है। लिख लीजिएगा इसे भी, क्या पता पूछ दे, कर्मचंद ने स्थाप-, स्थापना करी थी। किसने? कर्मचंद ने। तो कर्मचंद ने इस वंश की स्थापना करी थी, लेकिन बालो कल्याणचंद के समय राजा कौन है अभी? कल्याणचंद। ये कर्मचंद तो बहुत पहले रहा होगा जब इस वंश की स्थापना हुई होगी, लेकिन बालो कल्याणचंद के समय इस समय शासक कौन है? नारायण चंद है। तो नारायण चंद के समय में क्या होता है, राज्य में षड्यंत्र होने लग जाते हैं और षड्यंत्र होने लग जाते हैं तो पूरा राज्य तबाह हो जाता है और इसी का फायदा उठाता है बालो कल्याणचंद। होता क्या है, नारायण चंद के दरबार में इसके मंत्री रहते हैं, उपरेती मंत्री। तो इन उपरेती मंत्रियों से इसकी बहस हो जाती है, किसी बात पर लड़ाई हो जाती है। तो ये उपरेती मंत्री नारायण चंद को मारने का प्लान बनाते हैं और जंगल में धोखे से राजा को मरवा देते हैं। किसको? नारायण चंद को। और ऐसी खबर फैला देते हैं कि राजा को बाघ ने मारा है। जब ये खबर नारायण चंद की पत्नी को पता चलती है तो उन्हें विश्वास नहीं होता है और वो जाती है सीधे सरयू नदी में और राजा की पगड़ी लेकर क्या कर लेती है, सुसाइड कर लेती है। और सुसाइड करने से पहले कहती है कि मेरा पति बाघ द्वारा मारा गया है, इससे भविष्य में गंगोली हाट क्षेत्र में बहुत सारे लोग बाघ द्वारा मारे जाएंगे। तो मतलब गंगोली हाट क्षेत्र में बाघ होते रहेंगे और बाघ द्वारा कई लोग मारे जाएंगे, और ऐसा माना जाता है कि इसलिए गंगोली क्षेत्र में आज भी बहुत बाघ होते हैं। तो अब यार माना जाता है, अब ये तो अलग चीज़ है, इतिहासकारों ने लिखा है तो मैंने आपको बता दिया। तो ऐसा माना जाता है कि उसकी पत्नी ने मरते समय कहा था कि क्या होगा, भविष्य में यहाँ पर बहुत ज़्यादा बाघ होंगे और वो लोगों को मारेंगे, तो इसलिए गंगोली हाट क्षेत्र में बाघ ज़्यादा होते हैं। तो ये हमें ध्यान नहीं रखना है, हमें ध्यान रखना है मनकोटी वंश का राजा कौन था, नारायण चंद। तो और इसी अव्यवस्था का पूरा फायदा उठाएगा कौन, बालो कल्याण चंद। और ये गंगोली जो क्षेत्र है इसको कहाँ मिला देगा, चंद राज्य में मिला देगा। तो यहाँ पर आपको बस इतना ध्यान रखना है, बालो कल्याण चंद ने गंगोली हाट क्षेत्र को चंद राज्य में मिलाया, ठीक है। और बालो कल्याण चंद के समय डोटी का राजा कौन है, हरिमल है, ठीक है, ध्यान रखेंगे कौन है राजा, हरिमल है। इसके बाद बालो कल्याण चंद क्या करेगा, मणकोटी के उप्रेती व पंतों को अल्मोड़ा में राज्य कर्मचारी बनाएगा, ठीक है। पंत एक आएगा पुरुष पंत अभी रुद्रचंद के समय, वो भी आना नहीं चाहेगा कहाँ, पिथौरागढ़ उसके पास, सॉरी रुद्रचंद के पास, लेकिन रुद्रचंद जबरदस्ती उसको युद्ध लड़वाएगा अपनी तरफ से, आ भैया मेरी तरफ से युद्ध लड़। तो गंगोली हाट का ही था वो पुरुष पंत भी जिसको रुद्रचंद ने बुलाया था। अगला राजा हमारा रुद्रचंद ही आएगा, तब हम पढ़ेंगे उसको। तो बालो कल्याण चंद ने गंगोली हाट क्षेत्र को चंद राज्य में मिलाया, ध्यान रखेंगे, प्रश्न बन सकता है यहाँ से। अगला जो पॉइंट है वो है सीरा नहीं सोर, ठीक है, सीरा नहीं सोर। तो कल्याण चंद की जो पत्नी थी वो हरिमल की बहन थी। अब हरिमल कौन है, डोटी का राजा। तो हरिमल की बहन की, हरिमल की जो बहन थी उसका विवाह किससे हुआ था, कल्याण चंद से, ठीक है। तो इसने दहेज में सीरा का राज्य देने से मना किया और कहा कि सीरा का राज्य मेरा सर है, चाहे तो सोर ले लो। तो कल्याण चंद बहुत, बहुत ही चालू था, ठीक है। उसने अपनी पत्नी से कहा कि तुम ऐसा करो कि दहेज में सीरा का राज्य मांगो अपने भाई से, हरिमल से। काय का राज्य मांगो, सीरा का राज्य मांगो, ठीक है, कि भैया अब दहेज में मुझे क्या चाहिए, सीरा का राज्य चाहिए। कल्याण चंद की पत्नी जाती है, अब बहन थी, अब उसको लगा कि हाँ मेरा भाई दे देगा यार दहेज में, जाती है कि भैया मुझे क्या चाहिए, सीरा का राज्य दहेज में दे दो। तो हरिमल बोलता है नहीं भैया सीरा का राज्य तो मैं बिल्कुल भी नहीं दूंगा, और दहेज में सीरा का राज्य देने से साफ मना कर दिया और कहा कि सीरा का राज्य तो मेरा सर है, चाहे तो तुम सोर ले लो, चाहे तो तुम क्या कर लो, सोर ले लो। इसके बाद कल्याण चंद को दहेज में सोर राज्य मिल जाएगा, सोर राज्य मिल जाएगा दहेज में, सीरा नहीं मिला अभी, ठीक है। अब सीरा को कौन मिलाएगा, अगला राजा जो आएगा वो होगा रुद्रचंद, इसका बेटा कल्याण चंद का। और जो उसकी पत्नी है अर्थात रुद्रचंद की माँ, वो रुद्रचंद को हमेशा बोलेगी बेटा सोर तो मिल गया हमको दहेज में, सीरा नहीं मिला था। तो सीरा पर आक्रमण करेगा कौन, रुद्रचंद, और सीरा को अपने राज्य में मिलाएगा आक्रमण के द्वारा।
तो ध्यान रखेंगे कल्याण, सॉरी कल्याण चंद को दहेज में क्या मिला था? सोर मिला था, सीरा नहीं मिला था। कौन सोर किसको कहते थे? पिथौरागढ़ को। सीरा वाला क्षेत्र कौन सा था? डीडी हाट वाला क्षेत्र, ठीक है। पिथौरागढ़ में डीडी हाट जो क्षेत्र था उसको सीरा कहा जाता था। मैप खोलिए, मैप में आपको डीडी हाट दिख जाएगा आराम से। तो वाला जो इलाका था उसको सीरा कहा जाता था। इसके बाद क्या किया, इस विजय के बाद दानपुर विजय, दानपुर क्षेत्र बागेश्वर को चंद राज्य में शामिल किया किसने? कल्याण चंद ने। सोर की जो विजय, सोर की विजय तो नहीं कह सकते, दहेज में मिला उसको। तो उसके बाद ध्यान कहाँ गया इसका? दानपुर क्षेत्र की ओर गया। किसका? कल्याण चंद का। और यहाँ पर कोई बड़ा राजा तो था नहीं, आपस में छोटे मोटे राजा थे, वो लड़ते रहते थे, कई सरदार थे। तो इस बात का फायदा उठाया कल्याण चंद ने और दानपुर क्षेत्र को अपने राज्य में शामिल कर लिया। और ये दानपुर क्षेत्र कहाँ है? बागेश्वर में। एक प्रश्न यहाँ से आ चुका है और प्रश्न क्या था कि कुमाऊं की दानपुर घाटी किस जिले में है? ठीक है, कुमाऊं की दानपुर घाटी किस जिले में स्थित है? और ये प्रश्न आया था सहायक विकास अधिकारी 2018 में। ऑप्शन थे चंपावत, बागेश्वर, पिथौरागढ़ और चमोली। अब एग्जामिनर भी यार कैसे कैसे ऑप्शन देते हैं, चमोली देने की जरूरत ही क्या थी, अब चमोली तो गढ़वाल में है, कुमाऊं की दानपुर घाटी कुमाऊं में तो होगी, ठीक है। अब यहाँ पे चमोली की जगह अगर अल्मोड़ा दे देता तो प्रश्न और भी डिफिकल्ट बन जाता, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर उत्तर क्या है? बागेश्वर, ठीक है, ध्यान रखेंगे कुमाऊं की दानपुर घाटी किस जिले में स्थित है? बागेश्वर।